सर्दियों में मूली खाना बहुत गुणकारी माना जाता है। वैसे तो कई सारे लोगों को मूली अच्छी लगती है और लोग इससे अलग अलग तरह से खाना पसंद करते हैं। कोई इसके पराठे खाता है तो कोई सलाद के रूप में खाना पसंद करता है। साथ ही बहुत सारे लोगों को मूली का अचार भी बेहद पसंद होता है। बता दें कि ये ब्यूटी के साथ सेहत में भी फ़ायदेमंद है। मूली के अलावा इसके पत्ते भी बेहद लाभदायक होते हैं। मूली खाने से पेट संबंधी समस्या से आराम मिलता है। तो चलिए जानते हैं मूली खाने की और भी अन्य फायदे के बारे में। मूली में भरपूर मात्रा में फॉलिक एसिड, विटामिन सी और एथोकाइनिन पाए जाते हैं। ये तत्व शरीर को कैंसर से लड़ने में मदद करते हैं। मुंह, पेट, आंत और किडनी के कैंसर से लड़ने में ये बहुत सहायक होते हैं। मूली कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स के लिए जानी जाती है, यानी कि इसे खाने से ब्लड शुगर पर असर नहीं होता। रोज़ाना सुबह खाने में मूली का सेवन करने से डायबिटीज़ से जल्द ही छुटकारा मिल सकता है। मूली खाने से जुकाम भी नहीं होता। कुछ नहीं तो मूली को कम से कम सलाद में तो ज़रूर खाना चाहिए। बवासीर में कच्ची मूली या मूली के पत्तों की सब्जी बनाकर खाना फ़ायदेमंद होता है। हर रोज़ सुबह उठते ही एक कच्ची मूली खाने से पीलिया रोग में आराम मिलता है। अगर पेशाब का बनना बंद हो जाए तो मूली का रस पीने से पेशाब दोबारा बनने लगती है। आधा ग्लास मूली का रस पीने से पेशाब के साथ होने वाली जलन और दर्द मिट जाता है। खट्टी डकारें आती हैं तो मूली के एक कप रस में मिश्री मिलाकर पीने से लाभ मिलता है। पायरिया से परेशान लोग मूली के रस से दिन में दो तीन बार कुल्ला करें और इसका रस पिएं तो बहुत फ़ायदा होगा। मूली के रस से कुल्ला करना, मसूड़ों दांतों पर मलना और पीना दांतों के लिए बहुत लाभकारी है। मूली को चबा चबा कर खाने से दांतों और मसूड़ों की बीमारियां दूर होती हैं। थकान मिटाने और नींद लाने में मूली बेहद फ़ायदेमंद है। वहीं अगर आपको मोटापे से छुटकारा पाना है तो मूली के रस में नींबू और नमक मिलाकर खाने से बहुत लाभ मिलता है। दरअसल मूली खाने से आपकी भूख शांत होती है। मूली खाना पीलिया रोगियों के लिए एक रामबाण उपाय है। रोज़ाना सुबह एक कच्ची मूली खाने से पीलिया रोग सही हो जाता है। मधुमेह के मरीजों के लिए भी ये फ़ायदेमंद है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.